हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि सरिता का। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों आज डेट है 24 दिसंबर और दिन है रविवार। तो यहाँ पर सुबह का साढ़े दस बजे का टाइम है। तो भाई फ़ोन लेके सुबह चले जाते हैं। तो जब वीडियो यहाँ घर पर अपलोड नहीं होती है तो सुबह ही हम भेज देते हैं, खेत चले जाते हैं तो वहाँ अपलोड हो जाती है काफ़ी दूर पर। तो जब खेत से आ जाते हैं तभी जो है दूसरी वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं, क्योंकि सुबह से स्टार्ट नहीं कर पाते हैं, फ़ोन ही घर पे नहीं रहता है। तो यहाँ पर जो है बाबू को पानी गर्म करके ले आए थे और इनको नहला भी दिया है और ये नहा चुके हैं, इनको तैयार कर दिया है। उसके बाद में जो है सारे काम शुरू होंगे, क्योंकि आज थोड़ा सा धूप अच्छी खासी निकल आई है। तो हमने कहा चलो नहला देते हैं और नहला भी दिया है। कपड़े रह गए हैं तो उनको नीचे मम्मी लेकर के चली गई हैं, क्योंकि अभी बंदर आ गए थे छत पे। तो वही बंदर मम्मी ने कहा कुछ सामान अगर हो तो हम लिए जाते हैं नीचे, नहीं तो बंदर कपड़े भी उठा ले जाते हैं। कोई चीज़ छत पे नहीं डाल सकते, अगर डालो तो इनको तको बैठ के, तो यही होता है। तो यहाँ पर बाबू रेडी हो चुके हैं और इनको पहना देते हैं कपड़े सारे, क्योंकि नीचे बहुत ठंडी लगती है और छत पे जो है धूप निकली है तो यहाँ कम ठंडी लगेगी।
Hello, Uncle. Bye, too. Good night. What are you?
तो बाबू तैयार हो चुके थे, उसके बाद में आ गए हैं नीचे। तो यहाँ पर जो है मम्मी सुबह शकरकंदी पकने के लिए रख दिया था मम्मी ने, तो वो पक चुकी हैं। तो हम सभी लोग खा रहे हैं दूध और शकरकंदी। ये दूध जो है दुधहड़ का पका हुआ है, तो दुधहड़ के दूध में शकरकंदी बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो हम सभी लोग खा रहे हैं। आप लोग दोस्तों आ जाइए जिन्हें भी पसंद है दूध शकरकंदी। और उसके बाद में चलते हैं, तो आज बहुत सारा काम करना है। तो हम लोग सीधा आ गए हैं खाने के बाद में यहाँ छत पे।
तो छत पे आटा ले आए हैं और बनाने जा रहे हैं सेवई। तो घर में ही घर की मशीन से बनाएंगे सेवई। तो यहाँ पर मम्मी आटा लगा रही हैं। तो ये आटा जो है सेवई बनाने के लिए जिस तरीके से रोटी पूड़ी बनती है उस तरीके से आटा इसका नहीं लगाया जाता है, इसका हल्का पानी डाल के सिर्फ लगाया जाता है। तो इस तरीके से मम्मी ने लगा लिया है और लगाएंगी, इसी में लगाया जाएगा आटा, उसके बाद में खींचने पर सेवइयाँ बनेंगी। तो यहाँ पर गांव में तो इसी तरीके से हम लोग बना लेते हैं और पैकेट वाली बहुत कम खाई जाती हैं, वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं इनके आगे। तो यहाँ पर जो है पापा भी हैं साथ में, इन्होंने पेंच को लगा दिया था क्योंकि हम लोग कसते हैं तो वो ढीला हो जाता है इस वजह से। तो यहाँ पर देखिए बाबू सभी लोग इकट्ठा हैं और भाई जो है यहाँ घर पर नहीं हैं। तो इतनी तेज़ धूप थी कि थोड़ी देर धूप में बैठने पर बहुत ज़्यादा लग रही थी। और बाबू नाना जी इनके जा रहे हैं खेत, तो बाबू जो है दरवाजे बंद कर रहे हैं, बंद करने चले गए हैं क्योंकि बंदर जो है, अगर हम लोग इधर साइड में बैठे हैं और बंदरों को तो पता ही नहीं चलता है कितनी जल्दी आए और चले गए नीचे। तो यहाँ पर देखिए एक बार की निकल आई हैं इस तरीके से कुछ, और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। तो वही हम लोग बना लेंगे। तो इधर जो है बोरियों पर डाल रहे थे, तो एक बोरी की हम लोगों ने बना लिया था क्योंकि बीच में बंदर आ गए थे तो उनकी वजह से जल्दी जल्दी फिर हम लोगों ने बना लिया था। और यहाँ पर दूसरी बोरी पर ये बोरियाँ जो है धुली हुई हैं, इस वजह से इन्हीं पर डालेंगे और इनको खिसका खिसका के उधर डाल देंगे। तो ये देखिए कितनी देखने में कितनी सुंदर दिख रही हैं। तो थोड़ी देर हमने खींचा था, थोड़ी देर मम्मी ने खींचा है, हमने लगाया है, तो कुछ इसी तरीके से हम लोगों ने बनाया है क्योंकि टाइट चलती है जब लगाया जाता है तो इस थोड़ा सा टाइट चलती है। और ये बाबू कह रहे हैं कि हमको लगाना है, हमको खींचना है, हम खींचेंगे। तो ये भी बहुत ज़्यादा परेशान थे, तो इनसे हमने कहा अभी लास्ट में, क्योंकि बंदर बहुत ज़्यादा परेशान किए थे, तो हमने कहा लास्ट में अभी चला लेना। तो देखिए ये अब हम लोग इधर डाल रहे हैं, थोड़ी सी बची हैं, बाकी सारी बन चुकी हैं। तो इधर जो है बाबू परेशान है, इसमें अब कुछ बचा नहीं है तो ये अपना चला रहे हैं और चला करके नीचे देख रहे हैं कि निकल रही हैं कि नहीं निकल रही हैं। और यहाँ पर हम लोग जो है सूप में भी थोड़ी सी बना लिया था। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारी बन चुकी हैं इतनी और थोड़ी सी बची हैं तो उनको जो है ऊपर एक डंडी, बांस की डंडी पर ये देखिए डाल दिया है और अभी एक बार की रह गई हैं तो उनको भी डाल देंगे इसी पर। तो ये वाली सूखने में बहुत जल्दी इनको टाइम ही बिल्कुल नहीं लगा था, सूख गई थी क्योंकि उनमें खुली हवा मिल रही थी। और ये जो बोरियों पर डाला था तो इनमें जो था, इनमें जो है नीचे से तो हवा लग नहीं रही थी और ये बहुत जल्दी से सूख गई थी। और हमारी प्यारी प्यारी दीदियों ने बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट किए हैं और करती भी हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो आप सभी दीदियों का हमारे तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इसके सिवा हमारे पास कोई और शब्द नहीं है। तो सेवई सारी हमारी बन चुकी थी, उसके बाद में यहाँ पर अब इनको बैठ के सुखाना है, क्योंकि अगर हम लोग ज़रा सा भी इधर से उधर हो गए तो बंदरों की चीज़ सेवइयाँ हो जाएंगी, हम लोगों को बिल्कुल नहीं मिलेंगी। तो यहाँ पर ले आए हैं हम मुरब्बा, तो वही जो है निकाल रहे हैं। हमने कहा बैठ के टाइम नहीं कटेगा जब तक ये सूखेंगी, तो चलो खाते हैं। तो देखिए टेस्टी टेस्टी निकल रहे हैं हमारे मुरब्बा और इनको जो है निकाल लेते हैं। और बाबू ने तो नहीं खाया था, थोड़ा सा ही खाया था और उसके बाद में खाएंगे। तो दोस्तों आप लोग भी आ जाइए। और बस छः सात बचे हुए हैं सारे, एक किलो थे, सारे ख़त्म हो चुके हैं। और हमने कहा चलो अच्छा थोड़े से और अगर टाइम मिल जाएगा तो बना लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग भी आ जाइए खाने। और जब जाएंगे तो अपने घर भी लेकर के जाएंगे अगर रहेंगे, क्योंकि बंदर की वजह से कोई चीज़ ज़्यादा दिन तक नहीं रुक पाती है यहाँ पर। तो जाएंगे अपने घर भी लेके जाएंगे, गर्मियों के लिए पहले ही बना करके रख लेंगे। तो इनके जो है आंवलों के बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। कच्चे तो खाने में बहुत ज़्यादा एक ही खा पाओगे, अगर कोई चीज़ बना करके रख लो तो। और कच्चे भी अगर पक जाते हैं पेड़ में तो वो भी खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और हम लोग क्या करते थे ज़्यादातर आंवले खा करके और काली वाली गाजर खाते थे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती थी। तो यहाँ पर देखिए सभी लोग खा चुके हैं और आंवले जो है खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इनके बालों के लिए और शरीर के लिए, स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो आंवले खाना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर बाबू मशीन चला रहे थे तो इनके कहीं लग गई थी, तो बार बार हम मना कर रहे थे लेकिन ये मान नहीं रहे थे, तो इनको फिर अब इधर उठा के बैठा दिया है। तो सेवई सारी हमारी बन चुकी हैं और ये यानी कि सूख भी चुकी हैं, थोड़ी सी रह गई तो इधर से धूप जा रही थी तो उधर हमने डाल लिया है।
तो ढेर सारी सेवइयाँ हमने बना के रख लिया है क्योंकि अपने घर भी ले जाएंगे, क्योंकि हमारे पति जी को यही सेवई पसंद हैं। घर वाली जो बनाई जाती हैं वो मार्केट वाली बिल्कुल नहीं खाते हैं। तो जब हम यहाँ से, वहाँ हमारे यहाँ मशीन नहीं है, तो यहाँ से जब जाते हैं तो यही बना कर के ले जाते हैं। और जब नाग पंचमी का पर्व आता है तो मम्मी पहले ही बना कर के भेज देती हैं तो रक्षाबंधन में और नाग पंचमी को सेवइयाँ हमारे यहाँ घर की ही बनाई जाती हैं, क्योंकि उन्हें जो है बिल्कुल नहीं पसंद है मार्केट वाली।
दोस्तों सेवइयाँ बनाने में काफ़ी टाइम लग गया था, यानी टाइम बनाने में तो ज़्यादा नहीं लगा था, लेकिन सुखाने में उनको टाइम लग गया था। तो मम्मी और बाबू खेत चले गए हैं और हमने कहा कि अब हम रुक जाते क्योंकि साढ़े चार बज चुका है, पाँच बजने वाला है, पौने पाँच हो चुका है। तो हमने कहा कि हम रुक जाते हैं घर पर ही, क्योंकि मम्मी को थोड़ी सी घास लानी है और बाबू परेशान थे कि हम भी चलेंगे खेत, तो बाबू भी चले गए हैं और हमने दाल रख दिया है और आटा सान के रख दिया है और लाइट चली गई, तो अरहर की दाल पक रही है। और तब तक जो है इधर ये बर्तन पड़े हुए हैं और ये मशीन भी जो है सेवई बनाने वाली रखी है, इसको भी साफ़ कर देंगे। इसको हमने भिगो दिया है, ये फूल जाएगी, तब तो थोड़ा बहुत और काम कर लेते हैं।
तो मशीन हम धुलने जा रहे थे, तब तक जो है पापा यहाँ पर आ गए हैं। ये है डहरी, मिट्टी की बनाई गई है। इसको पापा मम्मी ने बहुत हम छोटे थे तब इसको बनाया था इन्होंने दोनों लोगों ने, तो थोड़ी थोड़ी करके बनाई गई थी। तो इसमें धान भरे जाते हैं तो साल भर के लिए स्टोर कर लिए जाते हैं, बाकी के जो बच जाते हैं वो बेच दिए जाते हैं।
ये क्या है? इस नहीं, जिसको छू रहे हो इसको क्या कहते हैं?
माते पता नहीं।
पता नहीं। <laughs> ये डहरी है।
सारी है।
हाँ, इसमें वो धान भरे जाते हैं।
हाँ।
हाँ, देखा हो कभी भरते हुए धान? नाना इसमें आग सुलगाने जा रहे हैं।
तो इसमें जो है आग जला दी जाती है साल में एक बार, ताकि जो है इसकी सीलन ख़त्म हो जाए और धान वगैरह जो भी चीज़ इसमें डाली जाए तो वो साल भर के लिए स्टोर अच्छे से रह सके और बिल्कुल ख़राब ना हो। तो इसमें जो है पापा ने खर भी डाल दिया है और कंडे डाल दिए हैं, तो इसको टाइम लगेगा, जला कर जला देंगे इस तरीके से तो ये जो है सूख जाएगी। और यहाँ पर जो है ये वाला रूम अभी प्लास्टर नहीं हुआ है, यहाँ पर ये सबसे पीछे वाला भाग है। तो किसी दिन आप लोगों को दिखाएंगे, नहीं मौका मिल पा रहा है।
ऊपर तो कुछ नहीं है।
और यहाँ पर देखिए इस तरीके से कुछ अंदर दिख रही है।
तो एक वो दिखा रहा है।
और दोस्तों आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।
हाँ
आप सभी लोग बहुत बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसे ही प्लीज़ सपोर्ट बनाए रखना और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर भी कर दिया करें।
चल हाँ।
वैसे तो हमारी पूरी कोशिश रहती है आप लोगों के मनपसंद ब्लॉग बनाने की और और कभी-कभी पता नहीं क्यों इतनी ज़्यादा वीडियो डाउन चली जाती हैं कि बिल्कुल फिर जी दुखी हो जाता है। और यहाँ पर देखिए फिर आ गए थे तो हमने कहा चलो इसको साफ़ कर देते हैं मशीन को। और पापा जो है यहाँ पर खेत से लाए थे, ये धनिया है ताज़ी, तो जब भी आते हैं खेत से तो शाम को थोड़ी सी धनिया और चुकंदर वगैरह ले आते हैं ताज़े ताज़े। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, आशा करती हूँ <laughs> आशा करती हूँ आप सभी दोस्तों को बहुत पसंद आया होगा। और ये हमारे जो है कन्हैया जी भी बैठे हैं यहीं पर, तो ये भी हेलो दोस्तों नमस्कार कर रहे हैं आप लोगों से। तो यहाँ पर देखिए इसको साफ़ कर देते हैं। और वीडियो पसंद आ गया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से व्लॉग के साथ। तो यहाँ पर मशीन भी धुल चुकी है और मम्मी जो है पानी साफ़ कर रहे हैं क्योंकि बाबू बहुत ज़्यादा इधर उधर करते हैं, परेशान करते हैं और ठंडियों का मौसम भी है। तो दोस्तों आप लोगों के यहाँ कैसी सर्दी,
आप परेशान नहीं करते तुम तो वंगा परेशान करते हो।
तो दोस्तों दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।